Fusion food में आज मैं बनाने वाली हूँ अमृत्सरी फिश। काफ़ी चटपटी है, मज़ेदार है। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने लिया है boneless fish लेना है आपको, उसे अच्छे से साफ़ कर ले और स्क्वायर पीसेस में काटें। थोड़े पीसेस आप बड़े ही रखें क्योंकि हम इसे फ्राई करने वाले हैं। और अब इसमें मैं शामिल करूँगी Ginger Garlic paste, काफ़ी अच्छा एक बड़ा चम्मच, और इसमें जाएगा नमक। उसके साथ में इसमें शामिल करूँगी एक बड़ा सा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, Red chili powder. हमें यहाँ पर काफ़ी अच्छा खासा Red chili powder शामिल करना है इसमें। और उसके साथ जाएगा थोड़ा सा अजवाइन और तिल। और जैसे कि मैंने कहा ये चटपटी है तो एक बड़े नींबू का रस इसमें मैं शामिल करूँगी। और इन सारी चीज़ों को आपने अच्छे से मिक्स करना है, अच्छे से मिलाना है। और इसे करीब पाँच मिनट के लिए आप मैरिनेट होने के लिए रख दें। तो यहाँ पर मेरे पाँच मिनट के बाद देखिए कुछ इस तरह से दिखती है ये। और अब हम इसमें शामिल करने वाले हैं कुछ मसाले और कुछ सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स। तो सबसे पहले इसमें जाएगा बेसन, थोड़ा सा बेसन लेना है। और उसके बाद सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स है मैदा। जी हाँ, थोड़ा सा मैदा लेना है हमें ताकि ये अच्छा खासा क्रिस्पी टेस्ट दे हमें। थोड़ा सा हल्दी पाउडर और अब इसमें मैं शामिल करूँगी Chaat masala. और पहले भी हमने Red chili powder डाला था और फिर से मैं थोड़ा सा इसमें Red chili powder डाल रही हूँ। और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये अमृतसरी जो फ़िश है थोड़ी तीखी होती है, खट्टी होती है। और उसके साथ मैंने यहाँ पे डाला है एक अंडा, फेंटा हुआ अंडा है, इसको भी हम अच्छे से शामिल कर लेंगे। तो बस हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है, अच्छे से फ़िश पर अप्लाई करना है। इसे और मैरिनेट कर कर रखने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली हम हॉट ऑयल में इसे deep fry करने वाले हैं। तो बस ये अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और एक बड़े पैन में मैंने यहाँ पर काफ़ी अच्छा तेल लिया हुआ है, हमें deep fry करना है फ़िश को। तो अब ये हमारी फ़िश फ्राय करेंगे हम।
एक बात आपको ध्यान में रखने की ये है कि तेल अच्छा खासा गर्म होने के बाद ही आप इसमें फ़िश डालें और कम से कम तीन या चार ही फ़िश के पीसेस डालें। अगर आप ज़्यादा फ़िश के पीसेस डालोगे तो फ़िश टूट सकती है। और एक साइड से अच्छा होने के बाद ही आप इसे टर्न करें। तो देखिए हमारी एक साइड से बन चुकी है फ़िश तो मैंने इसे टर्न कर लिया है। अभी थोड़ा और गोल्डन फ्राई हमें करना है। तो ये करीब इस तरह से कलर काफ़ी अच्छा आ चुका है। तो ये हमारी फ़िश काफ़ी अच्छे से कलर भी आ चुका है, अच्छे से बन चुकी है। पाँच मिनट में ये फ्राई हो जाती है। इसे अलग से एक प्लेट में मैं निकाल रही हूँ। और बस इसे हमने सर्व करना है। एक थोड़ा सा Chaat masala स्प्रिंकल करें और नींबू का रस ज़रूर इस पर अप्लाई करें। उसके साथ मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा फ्रेश धनिया और आपकी Amritsari fish रेडी है। तो दोस्तों, वीडियो के साथ रेसिपी कैसे लगी ज़रूर बताना और बने रहिए Fusion Food Trupti के साथ। अच्छा खाए और अपनी सेहत बनाएँ। शुक्रिया।